हेलो बच्चों, कैसे हो आप? तो बच्चों फाइनली आज NDA जो सेकंड जो पेपर जो सितंबर में होने वाला है उसका नोटिफिकेशन आज यूपीएससी ने रिलीज़ कर दिया है। आज 9 तारीख 9 जून को ये नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है और इसकी जो लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन है वो है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून, मतलब 29 जून को आप फॉर्म भर सकते हो। कितने दिन बचे हैं? 20 दिन बचे हैं, ठीक है। तो कोशिश कीजिए कि 20 दिन पे ना जाइए चीज़, जितना जल्दी आप लोग भर सको उतना जल्दी भरिए और तैयारी में लग जाइए। तो इसमें क्या चीज़ है कि आप जब भी इस एप्लीकेशन को भरते हो तो सबसे पहले जो पॉइंट लिखा है इसमें लिखा है कि जो भी आप लोग की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है एग्जामिनेशन की, जो भी चीज़ लिखा हुआ है वो आपको फुलफिल करनी है। कहने का मतलब कि जो भी रिक्वायर्ड डिटेल्स हैं सब चीज़ आपको भरनी है और सब आपके पास होना चाहिए। और फिर उसके बाद में आता है जो भी आप वेरिफिकेशन ऑफ एलिजिबिलिटी कंडीशन, मतलब जो भी आप उसमें वेरी कंडीशन जो डालोगे कि आपके कितने परसेंट मार्क्स आए हैं, कहाँ पे रहने वाले हैं, means all the verification details जो हैं उसकी जो भी डिटेल्स जो आप उसके अंदर फिल करोगे उसकी जो वेरिफिकेशन है ये आपकी पोस्ट इंटरव्यू होगी। कहने का मतलब जब एसएसबी होगा, पोस्ट एसएसबी, एसएसबी में आप निकलते हो उसके बाद में इन चीज़ों की वेरिफिकेशन स्टार्ट होगी। तो अब बात बात करते हैं कि अप्लाई किस तरह से करना है। तो अप्लाई आप ऑनलाइन करेंगे और ऑनलाइन में U P S C online dot nic dot in जो वेबसाइट है national informatics centre dot in का यूपीएससी ऑनलाइन, आप यहां पे जाके आप इस फॉर्म को भरेंगे, ठीक है। अब अब उसके बाद में क्या इसमें क्या क्या चीजें हैं। The candidate should also have the details of, आपको क्या क्या डालनी है इसमें, एक अपनी passport, Aadhaar card, voter card, PAN card और ड्राइविंग लाइसेंस, एक पासपोर्ट साइज की फोटो और फिर उसका स्कूल की फोटो आईडी और बाकी चीजें, मतलब इनमें से ये कुछ डिटेल्स हैं जो आपको डालनी पड़ेगी। The details of this photo ID had to be provided by the candidate while uploading the form of online application. तो जो भी डिटेल्स हैं आप जब फॉर्म जब भरोगे उसमें डालना पड़ेगा। कहने का मतलब जैसे आप आधार कार्ड डालते हो, आधार कार्ड टैब सेलेक्ट करते हो, उसके नीचे आधार कार्ड नंबर जो है आपको वो अप्लाई करना पड़ेगा और उसके बाद में उसकी पीडीएफ भी अपलोड करनी पड़ेगी, ठीक है। लिखा है यहाँ पे कि उसी फोटो आईडी को आपको अपलोड भी करना पड़ेगा। और फिर उसके बाद है the photo ID will be use for all future reference and candidates is advise to carry this ID while appearing the examination. तो जो भी फोटो आईडी जो आप अपलोड करोगे, जिसकी डिटेल आप एप्लीकेशन भरने के टाइम पे आप प्रोवाइड करोगे, एग्जामिनेशन के टाइम पे वो फोटो आईडी आपके पास में होनी चाहिए। अब बारी आती है, यहां पे लिखा हुआ है the last date of submission and withdrawal of the application. बिल्कुल लास्ट डेट जो है ये 29 जून है टिल 6 पीएम, 6 बजे तक आपको भर लेना है। लेकिन अभी भी मैं बता बता देता हूँ बेटा, 29 जून पे मत रहना, क्योंकि हो सकता है कहीं ऐसा ना हो कि लास्ट मिनट पे लोड इतना ज़्यादा हो कि वेबसाइट में दिक्कत आ जाए। तो इसलिए आप कोशिश कीजिए कि जितना जल्दी हो सके आप इस फॉर्म को भर लीजिए और भरने के बाद आप पूरा ध्यान आप अपने पढ़ाई पे लगाइए।
The online application can be withdrawn from this date to this date. तो अगर आप फॉर्म भरते हो और आपको लगता है कि नहीं आप पेपर नहीं दे सकते, you want to withdraw, तो ये उसकी जो डेट है ये मेंशन है कि 6 बजे तक, सत्ताईस छः तारीख से 6 जुलाई से लेके 12 जुलाई शाम 6 बजे तक विंडो ओपन होगा और आप इसके बीच में जो भी विड्रॉल जो प्रोसीजर है आप उसको फॉलो कर सकते हो। ठीक है। The eligible candidate shall issue an e admit card 3 weeks before the commence of the examination. तो एग्जामिनेशन जो डेट आएगी उससे 3 हफ्ते पहले आपके पास में ई एडमिट कार्ड आपके पास में आ जाएगा, मतलब एडमिट कार्ड है वो आपके पास सॉफ्ट कॉपी में आ जाएगा जो कि यूपीएससी वेबसाइट पे अपलोड होगी और वहां से आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, और डाउनलोड करने के बाद में आप एडमिशन आप सेंटर में जा सकते हो, एग्जामिनेशन सेंटर में आप उसको कैरी करोगे। एक चीज ध्यान दीजिए कि जो भी एडमिट कार्ड है, अब कोई भी पोस्ट के थ्रू एडमिट कार्ड नहीं भेजी जाएगी, आपको क्या करना है, उसको डाउनलोड करना है। कहां से? यूपीएससी online dot nic dot in ये वेबसाइट है। ठीक है, और ऑब्वियस है वैलिड ईमेल आईडी, मतलब जो भी चीज आप वहां पे प्रोवाइड करोगे वो क्या होना चाहिए, करेक्ट होना चाहिए। एक चीज थोड़ा सा ध्यान रखिए कि candidate should note that there will be penalty of negative marking for wrong answer mark in the, बिल्कुल जो भी आप पेपर देते हो ऑब्वियस है नेगेटिव मार्किंग होगी उसमें। ठीक है, नेगेटिव मार्किंग कुछ गलत है नेगेटिव मार्किंग। ठीक है, और O M R sheet, O M R sheet पे आप आंसर फिल करोगे और ओ एम आर शीट पे आपको ब्लैक बॉल पेन ही यूज करना है। ठीक है, ब्लैक बॉल पेन और कोई कलर आप यूज नहीं करोगे। तो मेक श्योर एग्जामिनेशन में क्या करना है, ब्लैक बॉल पेन भी ले जाना है, पेंसिल, इंक पेन ये सब आपको यूज नहीं करना है। और जो भी आपके एग्जामिनेशन में जो भी आपके पास में इंफॉर्मेशन इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड की जाएगी उसको ध्यान से पढ़ना है। ठीक है, राइट। और अगर आपको इसको लेके कोई भी डाउट है कि हाँ फैसिलिटेशन सेंटर काउंटर को लेके किसी भी चीज़ को लेके कि एग्जामिनेशन में जाना किस तरह से है, कहीं कोरोना का क्या होगा, टेस्ट ले जाना है या नहीं ले जाना है, तो ये आपके पास में टेलीफोन नंबर है, ये हेल्पलाइन नंबर है यूपीएससी का, ये हेल्पलाइन नंबर से आप इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकते हो। टाइमिंग्स नोट कर लेना कि सुबह 10 बजे से लेके शाम के 5 बजे तक ये आपको के कॉल को एंटरटेन करेंगे। मोबाइल फ़ोन्स ऑब्वियस है, मोबाइल फ़ोन्स बिल्कुल एग्जामिनेशन में बैन होता है, तो इसमें तो कोई सवाल ही नहीं है, समझदार हैं आप लोग। ठीक है, तो अब एक और ध्यान दीजिए कि जो भी एप्लीकेशन आप सबमिट करोगे ये एप्लीकेशन सिर्फ ऑनलाइन ही सबमिट होगी और कोई mode of submission of application नहीं है हमारे पास में। मीन्स ऐसा नहीं है कि हार्ड कॉपी होगा आप उसको फिल करके उसको फिर आप पोस्ट करो, तो ऐसा कुछ भी नहीं है आपके एग्जामिनेशन में। ठीक है, चलिए तो ध्यान दीजिएगा, टोटल NDA में 370 सीट्स होती है, इंक्लूडिंग जिसमें कि 208 जो सीट्स होती है आर्मी की होती है, 42 जो सीट्स होती है वो नेवी की होती है और 120 जो सीट्स होती है ये आपकी एयरफोर्स की होती है। और नेवल एकेडमी की जो एंट्री है उसमें जो टोटल सीट्स होती हैं वो 30 सीट्स होती है। मतलब टोटल NDA में कितने 400 सीट्स होती है। फॉर्म भरने वाले बहुत हैं लेकिन सीट सिर्फ 400 है, लेकिन हाँ मेहनत करेंगे तो सब चीज़ मिल जाएगा। तो ये है आपकी नोटिफिकेशन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन कुछ, आप इसको आराम से पिक कर लीजिए, ध्यान से आप डाउनलोड करके इसको पढ़ भी सकते हैं। अभी बता देता हूँ, last date of submission of application ये है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून। क्या है? Twenty ninth of June. ठीक है बच्चों, तो चलिए खूब पढ़ाई कीजिए, फॉर्म भी भरिए, पढ़ाई में लग जाइए और कुछ भी है हम लोग आपके लिए तैयार हैं। इस बार हमारे वर्दी का सपना पूरा होना चाहिए। जय हिंद।